Hello friends, welcome back to Sunita kitchen. कैसे हो आप लोग? तो आज की रेसिपी है यूपी स्टाइल आलू की कचौड़ी, जो नॉर्मल यूपी के घरों में बनती है, ये वो रेसिपी है। कोई हलवाई या ढाबा स्टाइल रेसिपी नहीं है ये। यूपी के घरों में आम तौर पर बनने वाली इजी रेसिपी है ये, मगर मुंह में जाते ही फ्लेवरों का धमाका रेसिपी है ये। ये पूड़ी अपने आप में ही इतनी चटपटी बनी हुई है कि इसके साथ किसी भी चटनी का काम नहीं है। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आलू की पूड़ी बनाने के लिए हमें चाहिए सबसे पहले आटा। हमने नॉर्मल गेहूं का आटा लिया है और ये वाली कटोरी से तीन कटोरी आटा लिया है। आप अपने घर में, आप अपने अंदाजा से लीजिए आपको कितना चाहिए। हम यहाँ पर डाले हैं अजवाइन, अच्छे से हाथों से क्रश करके। आटे में हम डालेंगे स्वादानुसार नमक, थोड़ा सा नमकीन बन जाता है इससे आटा। आटे में मोम लगाने के लिए हम डालेंगे दो कड़छी रिफाइंड। जिस कटोरी से हमने तीन कटोरी आटा लिया था उसी कटोरी से ये आधी कटोरी रिफाइंड है। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आटे को उठाकर दोनों हाथों से इस तरीके से रब कर करके मिक्स करेंगे। मोयम इसी तरीके से मिक्स किया जाता है और इससे बहुत अच्छी तरीके से आटे में मोयम मिक्स हो जाता है। तो आप ऐसे ही करें। बस अब पानी डालते जाएंगे और नरम मुलायम डो तैयार करेंगे। हम अपने घर में जो रोटी वाला तैयार करते हैं डो, बस हमें वही चाहिए। अगर आप रोटी का थोड़ा टाइट करते हो तो फिर वो नहीं चाहिए, हमें एकदम मुलायम डो चाहिए। जो नौ देखिए हमारा कितना मुलायम आटा सना है, बस हमको ऐसे ही सना हुआ आटा चाहिए। इसको हम 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखते हैं। एक किलो आलू को उबाल कर कद्दूकस करके हम रखते हैं। एक एक चम्मच हम ले लिए हैं दरदरा कूटा हुआ साबुत धनिया और सौंफ, उसको हम डालेंगे आलू में। यहाँ पर हम कहेंगे ठंडी आलू को यूज करें। आलू को तीन चार घंटा पहले से ही उबाल के रख लें। गरम आलू का पूड़ी बनाते समय बहने का चांस होता है, तो मेरी आलू एकदम ठंडी है। आलू की पूड़ी को खूब चटपटा बनाने के लिए हम यहाँ पर डालेंगे आधा चम्मच अमचूर पाउडर, आधा चम्मच काला नमक का पाउडर, आधा चम्मच हम लेंगे गरम मसाला। हर चीज स्वादानुसार है। ये एक किलो आलू है तो उस हिसाब से पड़ रहा है। फिर बाद में तो हम मैनेज कर ही लेंगे कम ज्यादा हर चीज। एकदम चटपटा फीलिंग तैयार करेंगे इसमें। चटपटा फीलिंग तैयार करने के लिए आधा चम्मच चाट मसाला, हरी धनिया बारीक काट के ले लिए हैं और हरी मिर्च, चार मिर्च बारीक काट के हम डाल रहे हैं। इसमें मतलब हरी मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, एकदम स्पाइसी स्पाइसी। तो हरी मिर्च से ही तीता करें। एक इंच तक अदरक ग्रेट करके डालेंगे। नमक को स्वादानुसार डालेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मैश कर लेंगे, आपस में मिला लेंगे। टेन मिनट रेस्ट के लिए जो हम आटा रखे हुए थे ना, देखिए हमको इस तरीके से नरम आटा चाहिए, उसको थोड़ा सा फिर से हम अच्छे से गूंद लेंगे। अब चलते हैं पूड़ी बनाने की तरफ़। पूरी बनाने के लिए लोई हमने काट ली है, हमने रोटी वाली ही लोई ली है और देखिए कैसे दबा दबा के इसको बड़ा कर रहे हैं। तो बस आपको भी ऐसे ही करना है। बेल के भी हम इसको बड़ा कर सकते थे, लेकिन उस तरीके से बेल के लोई को बनाने से पूरी फटती है। तो यहाँ पर मैं ये कहूँगी कि आप ऐसे ही भरिए। बेल के अगर हम लोई बड़ा कर देते हैं और पूरी बनाते हैं तो वो फटती ही फटती है। और इस तरीके से हाथ से दबा दबा के कटोरी बनाएँगे, उसके ऊपर हम आलू की स्टफिंग रखेंगे और इस तरीके से हम अपनी लोई को तैयार करेंगे। देखिए ऐसे मोड़ मोड़ के और उसी में दबा देना है, काटना वाटना नहीं है। पैथन लगाएँगे और बेलना स्टार्ट करेंगे। हम इसको नॉर्मल रोटी के साइज़ से भी थोड़ा बड़ा साइज़ का ही बेलेंगे। साइज़ का कोई दिक्कत नहीं है। देखिए हम मतलब खूब बड़ा सा बना रहे हैं और इसको तेल में छोड़ते ही हमारी पूड़ी फूल फूल जा रही है। एक पूरी हमने पहले से ही डाला हुआ था। देखिए हमको ऐसे लाल करना है दोनों तरफ़ से अलट पलट के। ये पूरी बहुत टेस्टी बनती है क्योंकि हमने आलू की स्टफिंग बनाते समय जो स्पाइसेस यूज़ किए हैं ना, वो आलू की इस पूड़ी को माइंड ब्लोइंग बनाता है। ये तल के तैयार हो चुका है। हमने एक पूड़ी भरना और तलना दोनों सिखा दिया। आप ऐसे ही अपने घर में बेलिए और तलिए। नेक्स्ट पूड़ी हम तेल में डाल चुके हैं। डालते ही हमारी पूड़ी फुग्गा की तरह फूल रही है। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी तो हमारी हो गई है डन। देखिए हमारी पूड़ी हो गई है तैयार। तो आज की रेसिपी अगर आप लोगों को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Bye bye friends, thanks for watching.